हेलो फ्रेंड्स, मैं अनीता स्वागत करती हूँ आपका आपके अपने चैनल Shyam Ka Zayka में। तो आज मैं आपके लिए ढोकले की रेसिपी लेकर आई हूँ और ये ढोकला बिल्कुल सुपर स्पंजी बनेगा। तो ढोकला तो फ्रेंड्स बच्चों और बड़ों सबको ही बहुत ज़्यादा पसंद आता है, लेकिन इसको बनाने में बहुत लोगों को बहुत दिक्कत आती है। तो आज की वीडियो देखने के बाद आपकी ये प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगी और आपका ढोकला सुपर स्पंजी बनेगा। तो इस वाले ढोकले को हम जैसे मार्केट में ढोकला बनता है बिल्कुल इसी तरह से तैयार करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं इसको बनाना। इसके लिए आप एक स्पून ले लीजिए, उसी स्पून के अकॉर्डिंग हम सारा मेजरमेंट हमारा तैयार होगा। तो एक स्पून आप कोई भी ले लीजिए। तो इसमें हमें देखिए आधा चम्मच ये सिट्रिक एसिड डाला है, जिसे साइट्रिक एसिड भी बोला जाता है या नींबू का सत भी कहते हैं। तो ये आधा चम्मच हमने ले लिया है और इसमें ये आधा चम्मच ही नमक डाल दिया है। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा भी थोड़ा सा कर सकते हैं। और एक चम्मच ये मैंने चीनी इसमें ऐड कर दी है और ये थोड़ा सा हल्दी पाउडर एक चुटकी डाल दिया है। आप चाहे तो फ्रूट कलर भी डाल सकते हैं और आप स्किप भी कर सकते हैं हल्दी को भी। तो इसमें आधा बाउल मैंने ये पानी डाल दिया है और अब इसको हम मिक्स करेंगे जिससे ये चीनी और साइट्रिक एसिड अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। तो इसे लगातार चलाते हुए आप इसको मिक्स कर लीजिए। इसे तब तक मिक्स करना है जब तक कि ये चीनी अच्छी तरह से घोल ना जाए। तो चीनी हमारी देखिए घुल गई है। अब हम इसमें ये बेसन को भी ऐड करेंगे। मैंने ये एक बाउल बेसन ले लिया है। मेजरमेंट के अकॉर्डिंग 100 ग्राम के करीब ये बेसन है। तो इसको हम डालकर इसको हम ऐसे मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए विस्क की हेल्प से आप इसको मिक्स कर लीजिए। और बेसन को आपको एकदम मतलब पूरा लगा सारा नहीं डालना है, इसको थोड़ा थोड़ा करके ही हमें इसमें ऐड करना है और इसको डालकर हमें इसे देखिए मिक्स करना है। तो ऐसे आप इसको डालते रहिए और इसको मिक्स कर लीजिए, बस इसमें गांठें नहीं बननी चाहिए। तो इस तरह से आप इसको चलाते रहें और थोड़ा थोड़ा बेसन डालते रहें और इसको मिक्स कर लीजिए। तो देखिए हमारा ये मिक्स हो गया है। तो बाकी बचा हुआ बेसन भी हम इसमें सारा ऐड कर देंगे। तो इस तरह से डालकर आप इस सारे बेसन को मिक्स कर लीजिए। तो इससे हमें अच्छी तरह से मिक्स करना है जिससे ये सारा नमक और साइट्रिक एसिड और चीनी वगैरह आपस में सारा बेसन के साथ मिक्स हो जाए। और अभी एक, एक चम्मच मैंने ये रिफाइंड ऑयल डाल दिया है। ऑयल डालने से ढोकला हमारा स्मूथ बनेगा। तो इस तरह से इसको डालकर आप इसको मिक्स कर लीजिए। तो इसको हमें अच्छी तरह से फेंटना है जिससे हमारा ये बैटर लम्स फ्री तैयार होगा। तो इसमें अब ये मैंने आधा बाउल के करीब इसमें पानी डाल दिया है और इसको भी हम इसमें मिक्स कर लेंगे पानी को धीरे धीरे चलाकर आप इसको मिक्स कर लीजिए। तो देखिए हमारा ये मिक्स हो गया है। तो ये सारा हमारा अब ये बैटर तैयार हो गया है। बस इसको ना हमें अच्छी तरह से मिक्स करना है। तो दो मिनट के करीब मैंने इसको मिक्स कर लिया था और इसमें मैंने ये अदरक और हरी मिर्च डाल दी है। इसको डालकर इसे भी आप मिक्स कर लीजिए। तो इस तरह का बैटर हमें देखिए तैयार करना है। और अब इसे हम दस मिनट के लिए ढककर एक तरफ रख देंगे। और चलिए आगे की अब हम तैयारी करते हैं। मैंने ये केक का टीन ले लिया है। आप कोई भी आपके पास जो भी बर्तन हो वो ले लीजिए। फ्लैट होना चाहिए, बस इसके किनारे होने चाहिए जिससे हमारा ढोकला एकदम बिल्कुल परफेक्ट तैयार हो। तो ये मेरे पास केक का टीन था, मैंने ये ले लिया है और इसको हमें अच्छी तरह से ऑयल से ग्रीस करना है। तो हम इसे ऑयल से पहले अच्छी तरह से ग्रीस कर लेते हैं, जिससे हम इसे इसमें से जब ढोकला निकालें तो इसमें नीचे ये चिपकेगा नहीं और आसानी से हमारा ढोकला निकल जाएगा। तो इस तरह से देखिए सारा कोई भी कुकिंग ऑयल आप इसमें लगा सकते हैं। और इसको देखिए कॉर्नर से और इसके किनारों से भी आप इसमें अच्छी तरह से ऑयल लगा दीजिए। तो अब ये देखिए मैंने एक ये कढ़ाई ले ली है और कढ़ाई में दो गिलास के करीब मैंने इसमें पानी डाल लिया है और इसमें हम ये स्टैंड लगा देंगे। तो मेरे पास ये स्टैंड था तो मैंने ये लगा दिया। अगर आपके पास इस तरह का स्टैंड ना हो तो आप एक कटोरी भी इसमें रख सकते हैं। और इसको पानी को अब ये गर्म होने देते हैं। और देखिए मैंने ये केक का टिन भी इस पर लगा कर देख लिया है, जिससे हमारा ये यहाँ पर सेट हो जाएगा। तो अब ये दे ढोकले का बैटर भी हम देख लेते हैं। तो ये भी हमारा अब ये तैयार हो गया है। बेसन थोड़ा सा फूल गया है। तो इसको हम अब हम दोबारा से मिक्स कर लेंगे। बस इसी तरह का हमारा ये कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। तो ये बिल्कुल परफेक्ट तैयार हुआ है। अगर आपका थोड़ा गाढ़ा हो तो आप हल्का सा इसमें पानी भी डाल सकते हैं। तो अब हम इसको दूसरे बाउल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं और इसको अब हम तैयार करेंगे। तो इसके लिए अब इसमें आधा चम्मच के करीब इसमें मीठा सोडा ऐड कर देंगे। तो ये आधा चम्मच मीठा सोडा ऐड कर दिया है और इसको डालकर अब हम इसे मिक्स करना है। तो इसको हमें एक ही डायरेक्शन में मिक्स करना है। तो इसको चलाते हुए एक मिनट के करीब आप इसको मिक्स कर लीजिए, जिससे हमारा ये बेसन फूल जाएगा। तो देखिए हमारा ये बेसन फूल गया है, बिल्कुल एकदम सॉफ्ट हो गया है। तो अब अब आपको बिल्कुल भी नहीं रुकना है, आप तुरंत ही इसको केक टिन में ऐसे डाल दीजिए और इसको अब सारे को डालकर हमें तुरंत ही इसको तैयार करना है। इसको टैप टैप कर लेते हैं जब ताकि इसमें कोई भी बबल्स वगैरह हो वो ख़त्म हो जाएंगे। तो इसमें अब हमारा पानी ये देखिए गर्म हो गया है और इसमें ये बर्तन को हम इसमें रख देंगे। तो इसको आप आराम से बिल्कुल सेट कर दीजिए और इसके ऊपर हमें कोई भी बर्तन में के ऊपर कोई भी प्लेट या थाली जो भी आती हो, आप उससे इसको कवर कर दीजिए। दस मिनट के लिए हम इसे मीडियम गैस पर रख देंगे। तो आइए अब हम ढोकला माइक्रोवेव में भी तैयार करते हैं। तो आप ढोकले को दो तरह से तैयार कर सकते हैं, माइक्रोवेव में भी तैयार कर सकते हैं और, और जिनके पास माइक्रोवेव नहीं है वो कढ़ाई में भी तैयार कर सकते हैं। तो देखिए इसी तरह से मैंने इसका सारा मटेरियल जैसे हमने पहले ढोकले के लिए तैयार किया था, सारा वही मेजरमेंट हमें इसमें डालना है और इस इसको भी हम घोल को तैयार कर लेंगे। तो इसको भी बिल्कुल परफेक्ट ही तैयार करना है। जो माइक्रोवेव में ढोकला बनाते हैं वो भी सेम ही मेजरमेंट से बनता है। तो आपकी जो भी इच्छा हो आप उसी अकॉर्डिंग बना सकते हैं। तो माइक्रोवेव में भी ढोकला बहुत ही जल्दी बन जाता है। तो ये हमारा देखिए बैटर तैयार हो गया। इसे भी हम 10 मिनट के लिए ढक कर रख देंगे और इधर हम देखते हैं 10 मिनट हो गई है, हमारा ये कढ़ाई में ढोकला तैयार हो गया है क्या। तो इसको प्लेट को हम उतार लेते हैं और देखिए अब ये फूल गया है, ऊपर से फ्लफ़ी हो गया है। तो इसको चेक करने के लिए हम एक चाकू ले लेंगे और चाकू को इसमें देखिए आराम से डालिए, डाल दीजिए। देखिए अब इसमें चाकू पर अभी ये बैटर लग रहा है, इसका मतलब अभी ये हमारा तैयार नहीं। इसे पाँच मिनट के लिए दोबारा से कम गैस पर ढककर रख देंगे और इधर हम इसका तड़का भी तैयार कर लेते हैं ढोकले के लिए। डाल दिया है ऑयल, कोई भी आप अपने अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। और इसमें ये एक चम्मच राई डाल दी है और राई को थोड़ा सा तड़कने दीजिए। गैस को अब मैंने कम किया हुआ है, तेज़ गैस पर एकदम राई हमारी जल जाती है। तो अब हम इसमें ये हरी मिर्च डाल देंगे। मैंने आठ दस हरी मिर्च को लंबा काट लिया है। ढोकले में लंबी ही मिर्च डलती है, मार्केट वाले ढोकले में भी लंबी ही कटी हुई मिर्च डलती है और मिर्च का टेस्ट इसमें बहुत बढ़िया आता है। तो इसको डाल डाल दिया है। अब इसमें मैंने ये बीस कड़ी पत्ते डाल दिए हैं। इनको भी हम इसमें ऐसे ही थोड़ा थोड़ा सा हल्का हल्का सा इनको भून लेंगे और इसको जैसे ये थोड़ा सा भून जाएंगे, अब इसमें हम ये पानी को डाल देंगे। मैंने इसमें ये एक बाउल के करीब पानी ऐड कर दिया है। पानी आप इसमें थोड़ा ज़्यादा या कम भी कर सकते हैं। तो मैंने ये एक बाउल डाला है। तो इसको डालकर अब इसमें ये देखिए सारे मसाले को मिक्स कर लेंगे पानी में और इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। और इसमें ये चार चम्मच बड़े चम्मच चीनी डाली है। चीनी आप कम भी या ज़्यादा भी कर सकते हैं। और इसको खट्टा फ्लेवर देने के लिए इसमें हम इसमें एक नींबू का रस भी निचोड़ देंगे। तो इसे जो ढोकला होता है वो मार्केट में भी खट्टा मीठा होता है और बहुत ही बढ़िया तरह से तैयार होता है। तो हमारा ढोकला भी बिल्कुल मार्केट स्टाइल ही तैयार होगा। इसको अब हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। चीनी को अच्छी तरह से पानी में मिक्स हो जाने दीजिए। और इसमें देखिए अब इसमें उबाल आ जाएगा और हमारी चीनी भी मिक्स हो गई है। बस हमारा ये तड़का तैयार हो गया। इस ऊपर से इसमें धनिया पत्ता भी डाल दिया है। तो बस अब इसको मिक्स करके इसको बंद कर देते हैं। उसको ठंडा होने दीजिए। और उधर हम देखिए अब ढोकले को भी देख लेते हैं हमारा ढोकला तैयार हो गया है क्या। तो देखिए प्लेट उतारते हैं और चेक करते हैं इसको अब। तो ये अब हमारा ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट ढोकला तैयार हुआ होगा। तो अब भी हमें इसे चाकू से ही चेक करना है कि ये तैयार हो गया है क्या। तो देखिए चाकू डालने के बाद अब चाकू पे बिल्कुल भी बैटर नहीं लग रहा है, तो आप तीन चार जगह डाल कर देख लीजिए। तो ये हमारा ये बिल्कुल परफेक्ट तैयार हो गया है। अब इसे हम प्लेट में निकाल लेते हैं। तो निकाल कर देखिए मैंने इसको कट कर लिया है और ये हमारा एकदम सुपर सॉफ्ट ढोकला तैयार हुआ है। एकदम देखिए जालीदार ढोकला तैयार हुआ है। और अब इसे हम फ्रिज में रख देते हैं। तो 10 मिनट फ्रिज में रखने के बाद ये ठंडा हो जाता है। उसके बाद ये इस पर तड़के का पानी ये डाल देंगे। तो ये खट्टे मीठे पानी से इसका टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है। बिल्कुल मार्केट स्टाइल ढोकला तैयार होता है। तो देखिए मैं आप उसको इसको उठाकर भी दिखाती हूँ। तो ये बिल्कुल हमारा सुपर स्पंजी ढोकला तैयार हुआ है, बिल्कुल सॉफ्ट ढोकला तैयार हुआ है। तो आप इसको जब बनाएंगे तो आपको और आप इसे खाएंगे तो आपको पता चलेगा एकदम बढ़िया ढोकला तैयार हुआ है। तो इस तरह से हमारा ये कढ़ाई में देखिए घर पर कितनी आसानी से बिना दही के ढोकला तैयार हो गया है। तो अब हम माइक्रोवेव वाला भी देख लेते हैं उसको, उसके लिए क्या करना है। तो देखिए हमारा ये भी तैयार हो गया है और इसमें भी मैंने ये मीठा सोडा डाल दिया है और इसको डालकर इसे भी हम मिक्स कर लेंगे। तो ये हमारा फूल गया है अच्छी तरह से बेसन और इसको माइक्रोवेव के बाउल में डालकर और इस पर भी थोड़ा सा इसको टैप टैप कर लेंगे जिससे इसके सारे बबल्स निकल जाएं। और इसमें माइक्रोवेव में इसको अब हम डाल देंगे और इसको रखकर अब हम इसे बंद कर देते हैं। और सात मिनट में हमारा ये माइक्रोवेव में ढोकला तैयार हो जाता है। पूरा सात मिनट ही लेता है। तो इसको देखिए अब सात मिनट हो गए हैं और ये हमारा ये फूल गया है ढोकला और इसको भी हम प्लेट में ऐसे ही डाल लेते हैं। और ये भी देखिए बिल्कुल जालीदार ढोकला तैयार हुआ है। इसको हम कटिंग कर लेते हैं और ये ऊपर से इसका खट्टा मीठा पानी डाल देते हैं। तो देखिए हमारा भी ये तड़का डालकर एकदम सुपर स्पंजी ढोकला तैयार हो गया है। तो तो हमने ये आपको दोनों तरह के ढोकले दिखाई हैं, आप माइक्रोवेव में बनाएं या कढ़ाई में बनाएं, जैसे आपको सही लगे। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में इतना ही। तो वीडियो अगर आपको पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। Have a nice day friend, bye bye.